कथा साहित्य में आपका स्वागत है। आइए आज सुनिए अपनी रचनाओं से हिंदी साहित्य को समृद्ध करने वाली हिंदी की सुप्रसिद्ध वरिष्ठ लेखिका दीपक शर्मा जी की लिखी कहानी। कहानी का शीर्षक है बिटर पिल। कहानी की शुरुआत एलन गिंजबर्ग के लिखे इस कथन से होती है, When it snows in your nose, you catch cold in your brain. Him जब आपके नाक में गिरती है तो ठंडक आपके दिमाग को जा जकड़ती है। कहानी प्रारंभ होती है। यह मोटर किसकी है? अपने बंगले के पहले पोर्टिको में कुणाल की गाड़ी देखते ही अपनी लांसर गेट ही पर रोककर मैं दरबान से पूछता हूँ। हाल ही में तैनात किए गए इस नए दरबान को मैं परखना चाहता हूँ। हमारे बारे में वो कितना जानता है? बेबी जी के मेहमान हैं सर। दरबान अपने चेहरे की संजीदगी बनाए रखता है। बेटी अपनी आयु के छब्बीसवें और अपने आईएएस जीवन के दूसरे वर्ष में चल रही है, किंतु पत्नी का आग्रह है कि घर के चाकर उसे बेबी जी पुकारें। घर में मेम साहब वही एक हैं। कब आए? कोई आधा घंटा पहले। अपनी गाड़ी मैं बंगले के दूसरे गेट के सामने वाले पोर्टिको की दिशा में बढ़ा ले आता हूँ। मेरे बंगले के दोनों छोर पर गेट हैं और दोनों गेट की अगाड़ी उन्हीं की भांति महाकाय पोर्टिको। सात माह पूर्व हुई अपनी सेवानिवृत्ति के बाद एक फाटक पर मैंने ताला लगवा दिया है। दोनों सरकारी संतरी जो मुझे लौटा देने पड़े और दो दरबान अब अनावश्यक भी लगते हैं। पोर्टिको के दाएं हाथ पर मेरा निजी कमरा है, जिसकी चाबी मैं अपने ही पास रखता हूँ। पहले सरकारी फाइलों की गोपनीयता को सुरक्षित रखने का हीला रहा और अब एकांतवास का अधियाचन है। हाय अंकल। कुणाल मुझे मेरे कमरे की चाबी के साथ उसके दरवाजे ही पर आ पकड़ता है। कुणाल को आपसे काम है पापा। बेटी उसके बगल में आ खड़ी हुई है। उधर खुले में बैठते हैं। मेरे कदम लॉबी की ओर बढ़ लेते हैं। अपने कमरे की चाबी मैं वापस अपनी जेब को लौटा देता हूँ। दोनों मेरे साथ हो लेते हैं। मेरे डग लंबे हो रहे हैं। कुणाल को अपना दामाद बनाने का मुझे कोई चाव नहीं, उसकी अपार संपदा के बावजूद। किंतु बेटी के दृढ़ संकल्प के सामने मैं असहाय हूँ। तीन वर्ष पूर्व एमए पूरा करते ही उसने अपने इस बचपन के सहपाठी के संग विवाह करने की इच्छा प्रकट की तो मैंने शर्त रख दी थी।
बेटी को पहले आईएएस में आना होगा और अपने को आदर्श प्रेमिका प्रमाणित करने की उसे इतनी उतावली रही कि वो अपने पहले ही प्रयास में कामयाब हो गई। फिर अपनी ट्रेनिंग के बाद उसने जैसे ही अपनी पोस्टिंग इधर मेरे पास, मेरे संपर्क सूत्र द्वारा दिल्ली में पाई है, कुणाल के संग विवाह की उसकी जल्दी हड़बड़ी में बदल गई है। फलस्वरूप चार महीने पूर्व उसकी मंगनी करनी पड़ी है और अब अगले माह की आठवीं को उसके विवाह की तिथि निश्चित की है। कहो, लॉबी के सोफे पर मैं बैठ लेता हूँ। अंकल, कुणाल एक सरकारी पत्र मेरे हाथ में थमा देता है। पापा को सेल्स टैक्स का बकाया भरने का नोटिस आया है। मेरे भावी समधी का कनॉट प्लेस में एक भव्य शॉपिंग कॉम्प्लेक्स है, दो करोड़ का। इसकी कोई कॉपी है? मैं पूछता हूँ। यह कॉपी ही है, बेटी कहती है। हम जानते हैं इस आदेश से छुटकारा दिलवाना आपके बाएं हाथ का खेल है। वो सच कह रही थी। छत्तीस वर्ष अपने आईएएस के अंतर्गत मेरे पास चुनिंदा सरकारी डेस्क रहे हैं और दो चोटी के विभाग, फिर साहित्य और खेलकूद के नाम पर खोले गए कई मनोरंजन क्लबों का मैं आज भी सदस्य हूँ और मेरे परिचय का क्षेत्र विस्तृत है। मैं देख लूँगा। कुणाल का कागज़ मैं तहाने लगता हूँ। तभी मेरा मोबाइल बज उठता है। उधर ओएन है। जिस अधिकरण में अगली एक तारीख को एक जगह खाली हो रही है, उस जगह पर उसकी आंख है मेरी तरह। आईएएस में हम एक साथ आए थे और हमें कैडर भी एक ही मिला था और उसकी तरह मैंने भी अपनी नौकरी की एक तिहाई अवधि इधर दिल्ली ही में बिताई है। तुमने सुना जीपी की जगह कौन भर रहा है? वो पूछता है। तुम। मैं सतर्क हो लेता हूँ। उस पर तुम्हारा ही नाम लिखा है। कतई नहीं, उस पर एक केंद्रीय मंत्री के समधी आ रहे हैं। आज लेटर भी जारी हो गया है। नाम बूझने के लिए मुझे कोई प्रयास नहीं करना पड़ा है। कोई भी आए, अपने संक्षोभ को छिपाना मैं बखूबी जानता हूँ। So long then, so long. इस बीच कुणाल को बाहर छोड़कर बेटी मेरे पास आ खड़ी हुई है। कुणाल घबरा रहा है। मेरे मोबाइल बंद करने पर वो कहती है, आप अपनी सहानुभूति उसे दें ना दें। हाँ हाँ, मैं अपने कंधे उचकाता हूँ। मैं अपने कमरे में चलूँगा, मुझे कुछ फ़ोन करने हैं। पापा, आप इतने लोगों को फ़ोन क्यों करते हैं? अपनी खींच प्रकट करने में बेटी आगा पीछा नहीं करती, तुरंत व्यक्त कर देती है। यह कमीशन, वह कमीशन क्यों? यह ट्रिब्यूनल, वह ट्रिब्यूनल क्यों? यह बोर्ड, वह बोर्ड क्यों? यह कमेटी, वह कमेटी क्यों? क्यों कुछ और हथियाना चाहते हैं जब आपके पास घर में तमाम वेबसाइट हैं, ढेरों ढेर म्यूजिक हैं, अनेक किताबें हैं।
और जो मुझे कॉफ़ी पीनी हो तो किससे मांगूं? आपको मात्र कॉफ़ी पिलाने की खातिर मैं अपनी सत्ताईस साल की नौकरी छोड़ दूं, जिसके बूते आज मैं अपनी बेटी की शादी का सारा गहना पाती खरीद रही हूं। पत्नी अपने कमरे से बाहर निकल आई है। पेशे से वो डॉक्टर है, लेकिन मरहम पट्टी से ज़्यादा दवा पिलाने में विश्वास रखती है। दवा भी कड़वी से कड़वी। मेरे तीनों भाई उसके पीठ पीछे उसे बिटर पिल के नाम से पुकारते हैं। और जिसकी नौकरी के बूते नौ करोड़ के इस बंगले में एक महारानी का जीवन बिताती हो, उसके लिए तुम्हें एक कप कॉफ़ी बनाना भी बोझ मालूम देता है। मैं भी बिफरता हूँ। मम्मा, तुम्हें याद रखना चाहिए, पप्पा सभी मैरिज इवेंट्स का खर्चा उठा रहे हैं। बेटी हम दोनों को शांत देखना चाहती है, अपने भले की खातिर। और वह भी कहाँ, मैं उखड़ लेता हूँ। कितना कहा, कम से कम लेडीज संगीत ही घर पर रख लो, मगर नहीं, सब अशोक होटल ही में रखना है। पप्पा, बेटी लाड से मेरा हाथ चूम लेती है। बैंक में आपके पास बेहिसाब रुपया है, अपनी इकलौती के लिए इतना नहीं कर सकते? तभी मेरा मोबाइल फिर बज उठता है। उधर मेरी मनोविशेषज्ञ है, वर्तमान काल में मेरी गर्लफ्रेंड, मेरी लैस प्रेयसी, मेरी अंतरंग मित्र, मेरी इष्टतम विश्वास पात्र, जिसे मैं अपने सभी भेद सौंप सकता हूँ, सौंप चुका हूँ। अपने इकतालीसवें वर्ष में भी जो खूब बांकी तिरछी है और कन्या सुलभ अरुणिमा लिए है। हेलो, मैं अपने कमरे की ओर बढ़ लेता हूँ। आपकी मिस्ड कॉल है, डिस्ट्रेस्ड, विपदाग्रस्त। हाँ, मैं अपने कमरे तक पहुंच लिया हूँ और खटकेदार उसका ताला बंद करके आश्वस्त हो लेता हूँ। मुझे तुम्हारे साथ एक सेशन चाहिए, आज ही, अभी ही। नहीं हो पाएगा सर, मैं दिल्ली से बाहर हूँ, तीसरे दिन लौटूंगी। कहाँ? मैं धैर्य खो रहा हूँ। बेंगलौर सर, आपको बताया था यहाँ मेरी ननद शादी कर रही है। भूल गया, लेकिन तुम्हें याद है ना, बेंगलौर से दिल्ली तुम्हें रेलगाड़ी से नहीं प्लेन से आना है कल, इसी रविवार को, मेरे एक्सपेंस अकाउंट पर। यह संभव नहीं है सर, मेरी रेल टिकट सबके साथ खरीदी गई है, मेरे बच्चे क्या करेंगे? मैं मंगलवार ही को पहुंचूंगी। मैं मोबाइल काट देता हूँ, अपनी दोलन कुर्सी पर आ बैठता हूँ, अपने दवा के डिब्बे के साथ। अपनी दवा मुंह में रखता हूँ और डिब्बा बगल वाली मेज़ पर ला टिकाता हूँ। बलवती, अपनी दोलन कुर्सी मैं झुलाता हूँ। बलवती मेरी पहली प्रेयसी का नाम रहा, उसके कम्युनिस्ट पिता की देन। बलवती, मैं दोहराता हूँ, बलवती। काल बाधित समय की एक धज्जी मेरे मन के पार्श्वघाट से निकलकर मेरे समीप चली आती है।
फिर से नौकरी करोगे? बलवती कहती है, फिर से असमान लोगों की अधीनता स्वीकारोगे? मार्क्स ने क्या कहा था? हमें समाज समझना नहीं है, बदलना है। बलवती, मैं क्या करूं? मैं रो पड़ता हूं। मेरे सिद्धांत आज भी उतने ही अनिश्चित हैं। समाज में परिवर्तन चाहता भी हूं और नहीं भी। जाने कैसे मुझे नींद घेर लेती है और मैं निर्जीव ही देखता हूँ। मेरे चारों ओर दीवारें ही दीवारें हैं, दरवाज़ा कोई नहीं। मेरे दरवाजे कहाँ हैं? मैं चीख उठता हूँ। क्या बेटी और पत्नी ने मुझे जीते जी दीवार में चिनवा दिया है? तभी मेरा मोबाइल बजता है। पापा, खाने की मेज लग गई है, आइए। बेटी का फोन है। लेकिन दरवाज़ा कहाँ है? मैं चिल्लाता हूँ। आप क्या कह रहे हैं पापा? बेटी की आवाज़ कांप रही है। मेरे तीनों दरवाजे गायब हो चुके हैं। मैं रो पड़ता हूँ। ना लॉबी वाला दरवाज़ा यहाँ है, ना पोर्टिको वाला और ना ही बाथरूम वाला। पापा, आप चलना शुरू कीजिए, दरवाज़ा अपने आप आपके सामने आ खड़ा होगा। मैं उठने की चेष्टा करता हूँ, लेकिन उठ नहीं पा रहा। अपने गिर्द फिर नज़र दौड़ाता हूँ। अभी भी दरवाजे गायब हैं, चारों ओर दीवारें ही दीवारें हैं। पप्पा, पप्पा, हाय, मेरी रुलाई अभी भी रुक नहीं रही। मेरे दरवाजे कोई चुरा ले गया है। अब मैं क्या करूँगा? मेरा क्या होगा? दरबान को बुलाकर लाओ। मेरा मोबाइल पत्नी की आवाज़ पकड़ता है, उससे दरवाज़ा खुलवाते हैं। लेकिन पप्पा को हुआ क्या है? बेटी रो रही है। एम्बुलेंस भी बुलवा लेती हूँ। पत्नी कहती है, कहीं फालिज ही ना हो। मैं नहीं जान पाता अस्पताल में कब और कैसे पहुंचाया गया हूँ, लेकिन डिफेंसिव मेडिसिन के अंतर्गत किए जा रहे मेरे सभी टेस्ट की रिपोर्ट्स सही आ रही है। कहीं भी किसी भी रोग अथवा विकार का उनमें कोई लक्षण नहीं मिल रहा। तीसरे दिन मैं अस्पताल छोड़ देने की जिद पकड़ लेता हूँ। मुझे अपने मनोविशेषज्ञ से मिलना है। मेरी कथा सुनते ही वो बोल उठती है, आप मनोविच्छेद की स्थिति से गुजर रहे हैं सर। आपका मस्तिष्क बंट रहा है। अपनी विचारणा और अपनी भाव प्रवणता आप पास पास नहीं रख पा रहे। बेटी का विवाह उस व्यवसायी से करना भी चाहते हैं और नहीं भी। पत्नी की पसंद नापसंद को अपने से अलग रखना भी चाहते हैं और नहीं भी। अपने समय को नई उपजीविका से भरना भी चाहते हैं और नहीं भी। अपनी पहली प्रेयसी की आत्महत्या के लिए स्वयं को उत्तरदायी मानना भी चाहते हैं और नहीं भी। दीपक शर्मा जी की लिखी इस कहानी के अंत के साथ ही मैं विदा चाहूंगी। धन्यवाद।